यूट्यूब चैनल हरिकेश कापड़ो पर सबका स्वागत है भाई। आज आप ले आए हैं SCERT विषय हिंदी कक्षा चौथी पाठ ग्यारह है रहीम के दोहे। दोहा सप्तक है, इसका मतलब है रहीम ने सात दोहे लिखे थे। हालांकि उसके लिखे हुए हैं, लेकिन समाज में जो अपना शिक्षा हुआ है, समाज की जो एक परंपरा रीति रिवाज हुआ है, समाज के विचार हुए हैं, वो इन दोया में दे रखे हैं। तो भाई तैयार हो सारे लडवो?
Yes sir.
तो भाई आज यो पाठ पढ़ने जा रहे हैं यहाँ पे, इसमें आप न्यू सीखांगे अक भाई कौन कौन से अपने आचार विचार की व्यवहार की बातें हैं सारी, देखो ध्यान से। इतने लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दियो भाई हरिकेश कापड़ो यूट्यूब चैनल ना। आगे देखो, रहीमन धागा प्रेम का,
रहीमन धागा प्रेम का,
मत तोड़ो चटकाए,
मत तोड़ो चटकाए,
टूटे से फिर ना जुड़े,
टूटे से फिर ना जुड़े,
जुड़े गांठ पड़ी जाए।
जुड़े गांठ पड़ी जाए।
तो इसमें यह बात बता रखी है भाई, रहीम जी कहते हैं, रहीमन का मतलब वह कवि हैं इसके, रहीम जी कहते हैं कि धागा प्रेम का, प्रेम रूपी धागा हमें मत तोड़ो चटकाए। चटकाए का मतलब झटका देकर ना नहीं तोड़ना चाहिए। इसका मतलब प्रेम का धागा अपन धक्का तो नहीं तोड़ना चाहिए। टूटे से फिर ना जुड़े, जे अगर वो टूट गया धागा तो वो दोबारा जुड़ता को नहीं, और जे जोड़न भी लाग गए तो उसमें गांठ पक्की पड़ जाएगी। जुड़े गांठ पड़ी जाए, इसका अर्थ यू है अक भाई गांठ तो पक्की लग गई लगेगी। इसका मतलब मन में विचारा में मन मुटाव हो जाएगा। अगर एक बारी प्रेम का धागा टूट गया तो हमें प्रेम का धागा धक्का तो नहीं तोड़ना चाहिए। इसका अर्थ यो है बड़को अक भाई अपन है जो प्यार प्रेम की धारा है उसको धारा को बहंदे रहना चाहिए, उसको अपन धक्का तय तोड़ना मरोड़ना नहीं चाहिए, क्योंकि प्रेम का धागा टूट गया तो गांठ पड़ेगी, और गांठ पड़िया पाछे फिर वह बात नहीं रहती जो रस पहला आवा है प्रेम में। आया भाई समझ में?
हाँ जी।
जे गरीब सो हित करे,
जे गरीब सो हित करे,
धनी रहीम वे लोग,
धनी रहीम वे लोग,
कहा सुदामा बापूरो,
कहा सुदामा बापूरो,
कृष्ण मिताई जोग।
कृष्ण मिताई जोग।
इसमें रहीम जी यह बात कहा है अकबे जो गरीब पे भलाई करे हैं गरीब की, हित करे हैं, कल्याण करे हैं, वे धनी लोग हुए हैं एक किस्म के। धनी का मतलब है अकबे उनके पास एक किस्म से इज्जत मान सम्मान का धन हुआ है, जो गरीब की भलाई करे हैं। भगवान के घर में भी उनकी अच्छी इज्जत है एक तरह से। कहा सुदामा बापूरो, कहाँ तो सुदामा गरीब था, बापूरो मैंने गरीब, और कृष्ण मिताई जोग, फिर भी कृष्ण ने उसके साथ है मित्रता निभाई थी, क्योंकि उनके अंदर क्या था, प्यार प्रेम था। असली धन यो को नहीं होंदा भाई अपना सोना चांदी हीरे मोती ज़्यादा से ज़्यादा पीसे लखपति करोड़पति हो आदमी। सही धन वो है कि भाई आप मानव का मानव के साथ किस तरह से प्रेम रखा है। जिस प्रकार कड़े तो राजा श्री कृष्ण और किस प्रकार से गरीब सुदामा, उनकी भी मित्रता थी, गुरु भाई थे, वह संदीपन ऋषि का आश्रम में पढ़े थे और उनका प्यार आज दुनिया में मशहूर है मित्रता के रूप में। तो प्यारे बालकों, इसमें यह बात बताई गई है, जो गरीब की भलाई करते हैं वास्तव में वही लोग धनवान हुए हैं। जो कर श्री कृष्ण ने सुदामा से मित्रता निभा कर, डब्बी पना निभा कर न और अपना नाम ऊंचा किया, रोशन किया। रहीमन देख बड़ेन को,
रहीमन देख बड़ेन को,
लघु न दीजे डारी,
लघु न दीजे डारी,
जहां काम आवे सुई,
जहाँ काम आवे सुई,
कहा करे तलवारी।
कहा करे तलवारी।
इसमें रहीम जी ये बात कवे हैं अक भाई अपने गोदी आला ने खो के नर पेट आला की आस नहीं करनी चाहिए। एक अपना समाज में कहावत है अक भाई बड़ी चीज देख कर ना छोटी चीज ना खाम खाई नहीं फेंकना चाहिए। जुकर अपना घर में ट्रक आ गया तो इसका मतलब नहीं थोड़ा यहाँ पे स्कूटर ना बाहर फेंक देंगे, साइकिल ना बाहर फेंक देंगे। बड़ी चीज का अपना महत्व हुआ है और छोटी चीज अपनी जगह अपना काम करे है। क्यों करे? जुकर आप तलवार घर रखा हम मान लिया कि भाई कोई दुश्मन हमला नहीं कर दे, तो तलवार बटन थोड़े ला सका उस गल्ला है, जे सुई नहीं रखांगे नहीं तलवार गला बटन नहीं ला सकते। और तलवार का अपने जगह अपना काम है, सुई का अपनी जगह काम है। तो छोटे की अपनी कीमत हुआ है, बड़े की अपनी कीमत हुआ है। न्यू नहीं है कि भाई बड़ा ने देख कर छोटा ने उसका महत्व नहीं समझा और फेंक दिया उसने। समझ में आई भाई?
हाँ जी।
रहीमन देख बड़े इनको, रहीम जी कहते हैं कि बड़ी वस्तु को देख करके लघु न दीजे डारी, लघु मैंने छोटी, दीजे मैंने दीजिए, डारी मैंने डालना, छोटी वस्तु को हमें फेंकना नहीं चाहिए। जहाँ काम आवे सुई, जहाँ पर सुई काम आ सकती है, यानी कि बटन आदि लगावांगे, सिलाई करांगे, तुरपाई करांगे, टेलर दो सुई काम आओगी, तलवार या तोप थोड़ी काम आओगी। कहा करे तलवारी, वहाँ पर तलवार क्या काम कर सकती है, यानी कि वहाँ तलवार का कोई काम है नहीं है।
नहीं है।
छोटे का अपना महत्व है, बड़े का अपना महत्व है। जे अपना घर में कोई अस्सी साल का बूढ़ा है तो इसका मतलब यूँ थोड़ा है कि भी नगा बालक ना बाहर फेंक दिया। समझ में आई भाई?
हाँ जी।
ऐसी बानी बोलिए
ऐसी बानी बोलिए,
मन का आपा खोए,
मन का आपा खोए,
औरन को शीतल करे,
औरन को शीतल करे,
आप हूँ शीतल होए।
आप हूँ शीतल होए।
हमें इसी बाणी बोलनी चाहिए, इसे बोल बोलने चाहिए कि भाई मन का आपा खोजे। आपा का मतलब वो है घमंड है, अपना खुद का घमंड खोजे अपना। जे आप ने मन में घमंड रखा पे तो नरम नहीं बोल सकते आप, घमंडे की बोल बोलांगे फिर तो। तो मन में घमंड नहीं रखना चाहिए और बोली ऐसी विनम्र होनी चाहिए, क्योंकि न्यू क्या करें बड़को भाई, विद्या ददाती विनम्रता में, विद्या अपन विनम्रता सिखावा है, नरमाई सिखावा है, ढंग तै लहजे तै सभ्य बोलना सिखावा है। तो मन का घमंड दूर हो जाए, ऐसी बोली हमें बोलनी चाहिए। औरन को शीतल करे, दूसरों को भी ठंडक प्रदान करे। शीतल माने ठंडक, औरन माने औरों को, दूसरों को भी ठंडक मिला है। और आप हूँ शीतल होए, खुद भी ठंडक मिले। भाई याए तो बोल हुआ है घोड़ा पे बैठा दे, और याए बोल हुआ है गधा पे बैठा दे। इसका मतलब है बालको, इब जुकर कोई आदमी बाहर तै आया करना तार तै पूछन लग जाए, बात तो एक के है लेकिन बोलने का ढंग अलग अलग है। भाई आपके पिताजी घर पे हैं, ये तो क्या प्यार से बोलने का। और एक थोड़ा सा और, चलो वो भी लोकल भाषा हरियाणवी है, तेरा बाबू घर सर है, तो इसका मतलब है अर्थ हुए है। और एक और जमाए ऊट पटांग बोला तो हमने भी ठेस पहुंचेगी, वह तेरी माँ का लोग घर है, तो इसका मतलब देखो वो कड़वी बोली होगी और वह बोली आपने नहीं बोलनी चाहिए जो दूसरे के दिल को दुखावे। इसमें ऐसा संदेश दिया गया।
है।
वे रहीम नर धन्य हैं,
वे रहीम नर धन्य है,
पर उपकारी अंग
पर उपकारी अंग
बांटन वारे को लगे,
बांटन वारे को लगे,
जो मेहंदी के रंग।
जो मेहंदी के रंग।
इसमें भाई चुन्नू मुन्नू यह बात बताई गई से अक वो आदमी धन्यवाद के पात्र हैं, बधाई के पात्र हैं, जो दूसरे की भलाई करें से, दूसरे का कल्याण करें से। क्यों करे बांटन वाले को लगे जो मेहंदी के रंग, जिस प्रकार से कोई मेहंदी के फूल बांटता हो, मेहंदी के पत्ते बांटता हो, तो उसका भी मेहंदी का रंग अपना आपे लग जैसे, क्योंकि संगति का फल पड़ा है। तो उसने मेहंदी खुशी का प्रतीक है, तो उसने भी खुशी अपने आप पे मिल जाए है। जो मेहंदी और ताई देगा नहीं तो उसके हाथों का मेहंदी लग जाएगी। इसका मतलब है जे भलाई करेगा नहीं आदमी तो उसकी अपने आप पे भलाई हो जाएगी।
हो जाएगी।
यानी कि आप दूसरे की भलाई करांगे तो दूसरा भी अपने बारे में, भगवान भी अपने ऊपर खुश होकर ना अपनी भलाई जरूर करेगा। वे रहीम नर धन्य हैं। रहीम जी कहते हैं कि वे लोग धन्यवाद के पात्र हैं, धन्य हैं, यानी कि सौभाग्यशाली हैं। पर उपकारी अंग, पर मैंने पराया दूसरे का, उपकारी मैंने भलाई करने वाले, जिसका विचार दूसरे की भलाई करने का होता है। बांटन वाले को लगे, जिस प्रकार बांटने वाले को जो मेहंदी के पत्ते या मेहंदी का जो भी जैसे रंग बांटेगा, वो रंग उस मेहंदी बांटने वाले को भी हाथा में लग जैसे। समझ में आई भाई?
हाँ जी।
देख दे मैं ऊँ जागल मारता हूँ रे।
ना जी, आ गया सारा समझ में।
तरवर फल नहीं खाते हैं,
तरवर फल नहीं खात है,
सरवर पियहि न पान,
सरवर पे न पान,
कही रहीम पर काज हित,
कही रहीम पर काज हित,
संपत्ति संच ही सुजान।
संपत्ति सच ही सुजान।
तो इसमें यह बात बता रखी है भाई, जो पेड़ है ना अपने, आम है, नींबू है, केला है, सेब है, कुछ भी खा लो चाहे, जो फल लागा है इनके, ये खुद अपना फल को नहीं खांदे, ये दूसरे न लुटाए दे हैं। आज लग किसी भी पेड़ ने न्यू नहीं सोचा ले भाई इतने फल मैं इन ताईं देऊँ हूँ, ला आधे पराधे तो मैं भी खा लूँ ले। तो पेड़ अपने फल खुद को नहीं खांदे। सरवर पिए ही न पान, पान मैंने पानी, पिए ही मैंने पीते हैं, सरवर मैंने तालाब है, जोड़ है, जोड़ अपना पानी खुद को नहीं पींदे, उसमें तो भाई डांगर पशु जीव जंतु पीवे हैं सारा पानी उसका। कही रहीम पर काज हित, पर काज मैंने दूसरे के कार्य के लिए, हित मैंने भलाई। रहीम जी कहते हैं कि दूसरे की भलाई खातर संपत्ति संच ही सुजान, सुजान मैंने सजन लोग, भले आदमी, संच ही मैंने इकट्ठी करते हैं और संपत्ति मैंने धन है। जो भले आदमी हैं वह समाज खातर, समाज की भलाई खातर ही धन इकट्ठा कर रहे हैं, समाज की भलाई में ला दे हैं, क्योंकि वह समझे हैं भाई धन की तीन गति है, चाहे तो उपयोग कर लिया है, चाहे दान कर दिया है, नहीं तो उसका नाश हो जाए है। तो सुजान आदमी है, सज्जन आदमी है, वह दूसरे की भलाई में दान कर दिए हैं। कहने का अर्थ क्या होया भाई, अपने पास कोई भी रख के चीज राजी को नहीं, इनमें तो ना तालाब ना पेड़ और ना सज्जन आदमी, यह समाज को लुटाए दे हैं, समाज को समर्पित कर दिए हैं। तो भला आदमी ने आपने भी ये न्यू सोचनी चाहिए कि भाई समाज के लिए भी आपे कुछ करा, इस अपन शिक्षा मिले है। समझ में आया रहा है?
हाँ जी।
दोनों रहीमन एक से,
दोनों रहीमन एक से।
जब लो बोलत नाही,
जब लो बोलत नाही।
जान परत है काक पिक,
जान परत है काक पिक।
ऋतु बसंत के माही।
ऋतु बसंत के माही।
हाँ भाई, रंग तो एक सा है धनुआ का, कागा का और कोयल का, लेकिन आप ऊपर तो, तो कोई नहीं पहचान सकते उसमें कौन सा अच्छा है कौन सा बुरा है। जब बसंत ऋतु आ जाए है तो कोयल बोलेगी
कू कू।
और कौवा बोलेगा
का का।
तो कोयल तो सबके काना ना मीठी लागेगी, कू कू की आवाज। और कागा है सारे उसका डला मारेंगे, बजाओगे उसने, वो काना ना कड़ुआ लग से। तो रहीम जी कहते हैं कि जब तक बोलता नहीं आदमी तब तक एक सा दिखाई देगा। न्यू ना सोचियो अगर भाई बूंडी शक्ल का होगा तो बूंडा ही बोलेगा और सुतरी शक्ल वाला अच्छा ही बोलेगा। शक्ल तक को नहीं बेरा पट्टिया करदा, जुबान ते बेरा पट्टिया करा, कौन सुतरा बोला है कौन बूंडा बोला से। तो कहने का अर्थ क्या है भाई, दोनों रहीमन एक से, रहीम जी कहते हैं कि दोनों एक से रंग के काले काले हुए हैं, कागा और कोयल है। जब लो बोलत नहीं, जब तक वो बोलते नहीं एक से लागेंगे। जान परत है काक पिक, कौवा, काक मैंने कौवा, पिक मैंने कोयल है। जान परत है मैंने जान पड़ते हैं, यानी कि पता चलता है, बाद में पता चला है उनका कि भाई यू कौवा है यू कोयल है। कब? ऋतु बसंत के माही, जब बसंत ऋतु आ जाए है और सरसों के फूल खिल जे हैं और पक्षी चहचहा उठे हैं, कौवा कहाँ कहाँ और कोयल कुहू कुहू, कुहू कुहू सबने प्यारी लागेगी, कहाँ कहाँ सबने कड़वा लागेगा। तो उसमें बेरा पटा है अगर भाई कौन अच्छा है कौन बुरा। समझ में आया भाई कि मैं कुएं कहूँ हूँ रे मरे
आ गया जी।
है क्या? ले भाई लगातार अभ्यास के प्रश्न और करांगे। आइए शब्दों के अर्थ जाने।
आइए शब्दों के अर्थ जाने।
ले भाई खींच कर ले लो भाई, सुरड़ दो काम ना बस तोड़े तोड़े है। हित मैंने, मिताई मैंने, डारी मैंने, शीतल मैंने, उपकारी मैंने,
भलाई, मित्रता या दोस्ती, डाल देना, ठंडा, उपकार करने वाला,
भलाई करने वाला, तरवर मैंने, पियहीन मैंने, प्रकाज मैंने,
पेड़, पीते हैं, दूसरों के काम हित,
दूसरों की भलाई, दूसरों के काम है, और संपत्ति मैंने, सुजान मैंने, पिक का अर्थ बताओ भाई।
धन दौलत, सज्जन, कोयल,
बांटन वारे का मतलब बताओ और जीनियस को आओ भाई।
बांटने वाला।
सरोवर मीन्स भाई न्यू इंटेलिजेंट केस पड़े हैं भाई जमानू, बादाम खा करो हो रहा है।
तालाब। हाँ जी।
जहाँ तो इतनी चीज याद होगी थोड़ी सी जमा। आगे देखो भाई कविता से हमें कैसी वाणी बोलनी चाहिए?
हमें ऐसी वाणी बोलनी चाहिए जिससे हमारा घमंड खत्म हो जाए।
घमंड दूर हो जाए, यानी कि घमंड वाली बोली नहीं बोलनी चाहिए भाई। घमंड तो रावण का भी नहीं रहा, कहा करें जिसने आकाश में पैड़ी लाने की सोची थी। वृक्ष और सरोवर से हमें क्या शिक्षा मिलती है?
वृक्ष और सरोवर से हमें शिक्षा मिलती है कि वे दूसरों की भलाई के लिए अपना सब कुछ अर्पित कर देते हैं।
दूसरा की भलाई खातर अपना सब किमें न्योछावर कर दिया सै। पेड़ और तालाब है, इस अपन न्यू सीखने मिला कि भाई दूसरे की भलाई खातर अपने भी प्रयास करने चाहिए इंसानियत के नाते। दोहे में कृष्ण और सुदामा की मित्रता का उदाहरण क्यों दिया गया है?
क्योंकि मित्रता अमीर और गरीब के बीच भी हो सकती है।
इसका न्यू उदाहरण दे रखा भाई, मित्रता कि मैं धन को नहीं देखती, अमीर गरीब कोई भी, राजा रंक कोई भी हो, डब्बी पना में ये चीज नहीं देखी जाती, डब्बी पना में तो नीत देखी जावे से। कोए और कोयल में अंतर कैसे कर सकते हैं?
कोयल सुरीला गाती है लेकिन कौवा कां कां करता है और किसी का उसकी बोली अच्छी नहीं लगती।
किसी को उसकी बोली अच्छी नहीं लगती, कड़वा बोलता है, और कोयल सुरीला मीठा गाती है, कुहू कुहू की आवाज प्यारी लगती है। दोहों की पंक्तियों को पूर्ण करें। कही रहीम पर काज हित,
संपत्ति सजाई सुजान,
बांटन वारे को लगे,
जो मेहंदी के रंग,
डूंडे ठहर के हैं जमा भाई, टूटे से फिर ना जुरे,
जुड़े गांठ पारी जाए।
वेरी गुड। आगे देखो भाई आपकी बात है, आप जरूरतमंदों की सहायता किस प्रकार करते हैं?
हम जरूरतमंदों की सहायता भोजन, पानी, कपड़े, चप्पल आदि चीजें देकर उनकी सहायता करते हैं।
हाँ भाई, किसी भी प्रकार के मौसम में, जैसे सर्दी का मौसम आवश्यक है, अपने पास अगर अतिरिक्त कोई जोड़ी जुराबों की, जूतों की कुछ और है, नया पुराना जो भी है, यथासंभव अपनी तरफ से कोशिश करनी चाहिए कि हम ज़रूरतमंदों की सहायता कर सकें इंसानियत के नाते। कोयल और कौवे में से आप किसको पसंद करते हैं और क्यों?
हम कोयल को पसंद करते हैं क्योंकि वह सुरीला गाती है।
सुरीला गावस है भाई, मीठा गावस है, जहाँ आप कोयल ना पसंद करा सा। आपको कौन सा मौसम पसंद है, दो कारण बताएं।
हमें वसंत की ऋतु पसंद है, इसमें फूल खिल जाते हैं, चारों तरफ सुंदरता और खुशबू फैल जाती है।
हाँ भाई, होली हाली खेलिया करा यहाँ पे, जो ही बसंत ऋतु आकर फोगण का महीना में सारे पक्षी चाह चाह उठे हैं, नई प्रकृति खुल उठे है, तो अपन अच्छी लग गए हुआ। भाषा की बात है भाई, चुनु मुनु दिए गए शब्द ठीक नहीं लिखे गए हैं, इन्हें शुद्ध करके लिखें। प्रेम,
प्रेम,
पै का नीचे र जगह पै हलंत है, र पूरा है इसमें। किरसन,
कृष्ण।
कृष्ण, संस्कृत का शब्द है भाई कृष्ण, री की मात्रा लग जाएगी नीचे। उल्टा,
उल्टा।
ल पूरा आ जाएगा। प्रवृत्ति,
प्रवृत्ति।
संपत्ति,
संपत्ति।
संपत्ति है संपत्ति और आएगा संपत्ति तो तैर द्वित्व हो जाएगा। आशीर्वाद,
आशीर्वाद।
आशीर्वाद वह के ऊपर रह चढ़ेगा। और धन, धन्य, धन्य भी हो सकता है, यह भी हो सकता है आखिरी वाले न का, या फिर धन भी हो सकता है, अकेला धन है।
धन।
विद्यालय, विद्यालय, द हलंत और यह पूरा विद्यालय।
विद्यालय।
क्या होता है ये?
विद्यालय।
पढ़ें, समझें और लिखें। सोहन कैरम खेलता है,
सोहन कैरम खेलता है।
कविता कैरम खेलती है।
कविता कैरम खेलती है।
इसमें भाई करता है जो काम करने वाला, एक में सोहन है, एक में कविता है। कैरम खेलना है, एक में सोहन और एक में कविता, तो क्रिया भी उसे हिसाब से लगा है, एक में खेलता लग गया, एक में खेलती। इसी तरह राजा पुल्लिंग है, तो राजा लड्डू
खाता है।
खालिस्तान लड्डू खाती है।
रानी लड्डू खाती है।
छात्र पुस्तक,
पढ़ता है।
खालिस्तान पुस्तक पढ़ती है।
छात्रा पुस्तक पढ़ती है।
भाई गाना,
गाता है।
खालिस्तान गाना गाती है।
बहन गाना गाती है।
नीचे ऐसे शब्दों के जोड़े दिए गए हैं जिनके उच्चारण में कुछ अंतर है, उनके अर्थ भी अलग-अलग हैं। इनका सही उच्चारण करें और वाक्य बनाएं। एक शब्द है भाई मिलते जुलते ही हैं, बेरी, अगला है बैरी, एक ही मात्रा है ए, ए यानी कि ऐनक वाली मात्रा, ऐ को नहीं होता भाई, यू उच्चारण सुधार लो अपना। ए, बैरी, बैल, मैला, सैर, मैल, मैं, इस तरह से। तो ये शब्द दे रखे हैं प्यारे बच्चों, बेरी, बैरी। बेरी से वाक्य बनाओ,
वहाँ एक बेरी का पेड़ है।
बैरी से वाक्य कौन सा बनेगा भाई?
अमित किसी का बैरी नहीं है।
बेल से वाक्य बनाना आपने,
हमारे खेत में घिया की बेल है।
और बैल का वाक्य बनाओ।
बैल बहुत ताकतवर होता है।
मेला शब्द से वाक्य बनाना है भाई।
मुझे मेला पसंद है।
मैला शब्द से,
हमें अपने हाथों को मैला नहीं रखना चाहिए।
हाँ भाई हाथों को हमेशा साफ रखना चाहिए, मैला नहीं रखना चाहिए, क्योंकि कीटाणु वगैरह लगे हुए हैं, बीमार हो उसका। हाँ, शेर से वाक्य बनाओ।
मुझे कई सेर अनाज चाहिए।
शेर एक वज़न की इकाई है भाई, वो शेर को नहीं जंगल वाला, वो तो दुवाला शाह आया करा है। तो ये शेर एक है, जैसे किलोग्राम वो है, किलो के आसपास की इकाई है वज़न की। सैर से वाक्य बनाओ।
मेरे भाई को सैर करना अच्छा लगता है।
मेल से वाक्य बनाना है।
परिवार के सदस्यों में मेल है।
और मैल से वाक्य बनाओ।
पंखे पर बहुत मैल जमा हुआ है।
बहुत बढ़िया। मैं से वाक्य बनाओ भाई।
थैले में सेब हैं।
थैले में सेब हैं। और मैं से वाक्य बनाओ।
मैं जम्मू कश्मीर गई थी।
मैं जम्मू कश्मीर गई थी तो भाई इसमें जो मैं है, मैं दो मात्रा ला वहाँ पे खुद काम करते हैं, कोई भी पढ़ते हैं, मैं पढ़ता हूँ, मैं खाना खाता हूँ, इस तरह से तो दो मात्रा लगे कर हैं, आय की मात्रा है। कई बालक इसमें लिख दे उन्हें गलती करते हैं। और मैं जैसे कमरे में, कक्षा में, तो उसमें एक ही मात्रा आएगी, ऊपर अनुस्वार आएगा। आगे देखो भाई, रहीमन देख बड़ेन को लघु न दीजे डारी, जहाँ काम आवे सुई कहा करे तलवारी। उपयुक्त दोहे को ध्यानपूर्वक पढ़ें व समझें। इसमें अल्प विराम व पूर्ण विराम चिन्हों का प्रयोग हुआ है। निम्नलिखित दोहों में विराम चिन्ह लगाएँ। तो ऐसी बाणी बोलिए, अल्प विराम लग जाएगा भाई। मन का आपा खोए, पूर्ण विराम लग जाएगा। ओरन को शीतल करे, अल्प विराम लग जाएगा। आप हूँ शीतल होए, दो पूर्ण विराम लग जाएँगे। तो दोया में दो दो पूर्ण विराम आकर हैं भाई, एक दूसरा चरण पूरा हो जाए जब और एक चौथा चरण पूरा हो जाए जब। इसमें एक लाइन में दो चरण है ये। तो प्यारे बालकों, इसमें पहले खोए के बाद एक विराम चिन्ह लग गया, पूर्ण विराम, और होए के बाद दो विराम चिन्ह यानी कि पूर्ण विराम लग गए। तरवर फल नहीं खात हैं, अल्प विराम लग गया कोमा। सरवर पिया ही न पान, पूर्ण विराम ला दो। कही रहीम पर काज हित, अल्प विराम यानी कि कोमा ला दो। थोड़ा रुकना पड़ रहा है। संपत्ति संच ही सुजान, दो पूर्ण विराम लगा दो। समझ में आया कि नहीं भाई?
आज्ञा जी।
ले भाई थोड़ा सा और खींच कर ले लो, रेस पर पैर धर दो। बस ले आपने कितना सीखा। सही शब्द दिए गए बॉक्स में लिखें। देशभक्त होता है कि देश भगत होता है?
देशभक्त पहला।
देशभक्त पहला होता है भाई, शुद्ध शब्द ये है। बुझक्कड़ होता है कि बुझक्कड़?
बुझक्कड़ दूसरा।
बुझक्कड़ शब्द होता है। ये द्वितीय व्यंजन है, इसमें क और क। अगला क्या भाई, चिट्टी शब्द है कि चिट्ठी?
चिट्ठी दूसरे वाला।
अगला है बसंत शब्द है कि बंसत?
बसंत पहला।
पंक्तियाँ पूरी करो। भगत सिंह सुखदेव दहकते
अंगारों से खेलते।
ये पटेल जिनकी गर्मी से
पिघल रहा फौलाद है।
इनका पूरा नाम लिखें, पटेल है।
सरदार वल्लभ भाई पटेल।
भारत के पहले उप प्रधानमंत्री और गृह मंत्री थे भाई ये, जिनकी सबसे ऊंची मूर्ति भी बनाई गई है अब। तिलक है।
बाल गंगाधर तिलक।
दिए गए युग्म शब्दों से वाक्य बनाकर लिखें। कभी कभी से वाक्य बनाओ भाई शब्दों का प्रयोग करके।
मैं कभी कभी बिस्किट खाती हूँ।
चलते चलते से वाक्य बनाओ भाई।
मैं चलते चलते रुक गई।
इनको पुनरुक्त शब्द बोलिया करें ऐसा जो एक से शब्द आए जे नहीं, चलते चलते बीच में योजक चिन्ह लग रहा है या रेखा सी लग रही है जो के है यू
योजक चिन्ह।
वान और दार प्रत्यय से दो दो शब्द बनाए। वान प्रत्यय लगना चाहिए शब्द का आखिरी में जुड़ के कोई प्रभाव पैदा कर दे, अर्थ बदल दे, उसने प्रत्यय बोलिया करें हैं। तो वान जुड़ रहा है ऐसा शब्द बनाओ भाई कोई।
भाग्य जमावान भाग्यवान।
भाग्य जमावान भाग्यवान।
गुण जमावान गुणवान।
गुण जमावान गुणवान।
पहरे जमादार पहरेदार।
पहरेदार।
सेवा जमादार सेवादार।
शाबाश भाई, ढूंढे ठा रखे हैं भाई जमा था हमने तो कमाल कर दिया बालको आज भाई। निकड़ू दूध पाचे है केकड़ियां।
हाँ जी।
खाया करो मड़ाहा घी गा की भी मार लिया करो उंगली कड़ियां की लड़ी में पाजे तो। दिए गए शब्दों से वाक्य बनाए। मेल।
हलवा और खीर का मेल होता है।
मैल।
हमें अपने हाथों को मैल से नहीं रहना चाहिए।
हमारे हाथों में मैल नहीं रहना चाहिए। और बेल।
उस बेल पर बहुत सुंदर फूल लगे हैं।
और बैल।
किसान बैल रखता है।
बहुत अच्छे। निम्नलिखित दोहे का सरल अर्थ लिखें। वे रहीम नर धन्य हैं पर उपकारी अंग, बांटन वारे को लगे जो मेहंदी के रंग। तो सरल अर्थ का मतलब हुआ है भाई आसान अर्थ है, वो तो हिंदी है या भी, लेकिन और आसान हिंदी करा, हिंदी के हरियाणवी कर देंगे। रहीम न्यू कवस है अक दूसरा का भला करांगे आपे तो अपनी भी भलाई होवेगी। मतलब जो करे मेहंदी के पत्ती या फूल कोई बंड है तो उसके भी हाथ लाल हो जाए है, मेहंदी लग जाए उसके हाथां का बिना ही मेहंदी लाए लग जाए से तो उसकी भी भलाई हो जाए एक तरह से। यानी कि आप दूसरे की भलाई करांगे तो अपनी ऑटोमेटिक हो जाएगी। समझ में आया भाई?
हाँ जी।
निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखें। किन्हीं चार देशभक्तों के नाम लिखें।
बाल गंगाधर तिलक, सुभाष चंद्र बोस, झांसी की रानी, भगत सिंह,
बहुत अच्छे भाई, चार तक के चार लाख भी हो नहीं वह भी कम है, क्योंकि सात लाख बत्तीस हजार बलिदान हुए थे जब जाकर देश को आज़ादी मिली थी। इतने के नाम असंभव है गिनाना, कुछ सामने आए वो आपने बता दिए। बहुत से देशभक्त हैं, बहुत सा ऋण है हमारे कंधों के ऊपर उनका, तो हमें हमें अपने देशभक्तों की मान सम्मान इज्जत करनी चाहिए, उनके आदर्शों पर चलना चाहिए, उनके लक्ष्य को, देश को आगे बढ़ाना चाहिए। धनीराम पैदल क्यों चलने लगा?
क्योंकि धनीराम ने गेहूं का बोरा घोड़े पर रख दिया था।
थोड़ा सा ठाडू ठाडू बोल रहा है भाई, अगले अगले बोल रहा है रे।
ये!
मोबाइल के कोई दो उपयोग लिखें।
मोबाइल से संदेश भेजा जा सकता है, हम किसी से भी बात कर सकते हैं।
इंटरनेट का प्रयोग कर लिया, हाँ मोबाइल लेता था मैं ये बार हरिकेश मास्टर कापड़ो पर यूट्यूब ने सुनन लग रहे हो भाई। इसे का तो बहुत फायदे हैं, घर आए बैठे पढ़न लग रहे, गुदरी में मुंह देखना ना देखना ना एक पुरानी ना पढ़ना ना और सुने सुने ज्ञान बढ़न लग रहा। देखो कोए और कोयल में क्या अंतर है?
कौवा कड़वी बोली बोलता है लेकिन कोयल बहुत मधुर बोलती है।
कोयल बहुत मीठी बाणी बोला है और कोआ कड़वा बोला है। तो प्यारे बालकों अपने शिक्षा यह मिला है, कोयल की तरिया बोलना चाहिए, कोए की तरिया नहीं। बहुत अच्छे जवाब दिए वह सभी बालका ने। ले भाई मैं भी को चाह की घूंट ले लूं बालको, और आगे फिर गेड़ा मारियो। हरिकेश यूट्यूब कापड़ो चैनल पर लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दियो भाई, क्योंकि पहले तो लेकर पांचवीं लग का सारा सिलेबस, व्याकरण, रीजनिंग, नवोदय सैनिक स्कूल की तैयारी, बहुत कुछ कुंदड़ा है, पहाड़े पूड़े बहुत बढ़िया है। फिर गेड़ा मारियो, बहुत बहुत धन्यवाद। अब बोलो बच्चों जय हिंद।
जय हिंद।